कि नमस्कार शीकंद की रसुई में आपको साउगत है और यह देखिए यह धन्या लेके आई हूँ कि यह देखिए इसको कुछ से दो के साप कर लिया है और एक सुखे कपड़ पे इसको फैला दिया है क्योंकि जब धन्या का चीज है नहीं होता धन्या हमको नहीं मिलता है तो फिर हम लोगों को यूज करना होता है तो जैसे यूज करना है तो मैं क्या करके पीश के रख महीन इसका महीन पाउडर बना दिया था और रख जब सब्जी में उपर पहनी चुकी होती है तो थोड़ा जादा चमची डाल दीजिए तो ऐसे क्या था धनिया डेली खराब हो जाता है और मैं भी देखती हूं मैं कितना दनिया मेरे गार आता हो कितना फेका जाता है तो इ नीचे रख देती हूं जब पूरा पानी सुख जाएगा तो या तो कमरे में पंके के नीचे सुखा लिया जाएगा और नहीं तो इसको माइकर वेब से खाली जिए माइकर वेब ना हो तो तब यह भी सूख सकती है जैसे मैंने मैथी किया था उसी तरस हम धनिया को भी तो फिलाल तो इस वेने धो दिया और इसके उपर कपड़ डाल दिया और पंखा चला दूंगे देखती हूं इसका पानी सूख जाएगा तब इसको नाइकर वेब में रख दूंगी या पंके में भी आप रखके लगाशार सुखा सकते हैं पर धूब में मत रखिएगा दूब में मत रखिएगा अपने घर में सखा लीजिए हवा में और यह दूब में सुखाएं यह तो उसका कलर भी चला जाएगा और उसके कुछ बूगी तो मैंने तो कर दिया और मैं राद भर इसको पंका चला दूंगे पंका चलाएंगे तो यह काफी ड्राई हो जाएग पानी निकल जाएगा तो फिर मैं इसको तभी पे शेक लूगी गरम कर लोंगे और नहीं तो माइकरवीव में कर लोंगी और फिर आपको इसको पीस के फाइन पाउडर बनाओंगी तो उसका आगी का मैं दिखाऊंगी यह देखिए यह से बनाया था देखिए किता बढ़ि देखिए जो धनिया मैंने कपड़े पर डाला हुआ था वो धनिया एकडम देखिए यह का पानी ड्राई हो रहा फैन के नीचे मैंने रख दिया से इसको यह देखिए अब मैं धूप में नहीं सुखाती हूँ अब मैं क्या करूंगे मैंने यह पर एक नॉनिस्टिक तवा देखिए इसको बाने गरम कर दिया गैस को अउफ दिये और इस तारी से देखिए इस तरह थे से इसको ड़ दूंगे तो कि गरम पे रहेगा प्रिस को मत्तम गैस नहीं आन करनी है इस तवा गरम है हमारा और इस तरह से मैं इसके उपर डाल दूब यह ड्राइव हो जाएगा और मैं इसको माइक्रवेव में भी रख सकते हैं मैंकरूवेव में गर्व द्राइव जाएगा अब माइकर वह हो तो 30-second करके आप उसको 50 मिट करिए हो के तीस सेकंड फिर बन करके फिर बंद करके 30 से कर से पार मिνूट कर ये औंँच कर देए और पिर बन तो दोडल कर लें लिए कि लेते तरी तियार पॉड़र ना घ्र लेते हैं और जब आपको सीुस्टces बहुता बार बार ऐसे करेंगे तो दो बार अपने और बने के बार ने के बाद डाल दीए वह फोस्त टेस्टी सब्जी बनती है विलकुल बढ़िया सा फ्लेवर आता रह खुच्जबू आती है इस पर देखे बिल्कुल ड्राई हो गया देखे यह देखे और अगर अब का यह थंडा हो जाए नौन इस टीप पर ही डालिएगा तो फिर से फिर हलका सा फिर गरम कर दीजिए बार बार ऐसे करेंगे तो दो तिन बार में हो जाता है यह देखे कुल ड्राई होगे हमें इसको मिक्षी में पीछ लिए और फाइन पाउडर ते अश्यार दोंगे वो दिखाते हैं आपको यह दिखिए हमने इसको यह तो हाँ से ही हो गया अब इसको बस छान लोंगी ते फाइन पाउडर हमारा बन जाएगा इसको छान लोंगी छलनी से मोटाला हटा दूँगी उपनीचे पाउडर रह जाएगा आप तो दिखाती हूं कि अगर आप अगर आप अगर आप अगर आप अगर अगर आप अगर अगर दिखिए हो गया है वसंदा आए तो लाइक शेर सब्सक्राइब करिएगा और एक बार बना के आप भी इस को रख लीजिए और देखिएगा कितना यूस्फुल है यह और आपको पसंद है तो लाइक शेर सब्क्राइब बैल आइकन क्लिक करिएगा शेर भी कीजिएगा और अगली वीडियो का इंदिजार कीजिएगा थैंक यू थैंक्स पर वाचिंग